यहाँ पर आपको EPFO टाइप कर देना है। EPFO टाइप करते के साथ ही आपको यहाँ पर दिखेगा EPFO, कुछ इस प्रकार से लिखा जाएगा। यहाँ पर कभी-कभी यूनिफाइड पोर्टल भी लिखा जाता है, यूएएन भी लिखा जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको EPFO दिख रहा है, इस पर क्लिक करना है फॉर्म भरने के लिए, विड्रॉल के लिए, ठीक है। तो आपको अपना यूएनए नंबर डालना है, इस जगह पर यूएनए नंबर डाल देना है। उसके बाद आपको पासवर्ड डाल देना है। पासवर्ड अगर आपके पास नहीं है तो आप फॉरगेट पासवर्ड कर लेना। यहाँ पर एक फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन होता है, उससे आप कर लेना। वीडियो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं फॉरगेट पासवर्ड कैसे करें, ठीक है। आपके पास अगर फॉरगेट मतलब कि पासवर्ड नहीं है तो ठीक है, भूल गए हो तो ठीक है। तो यूएनए नंबर डाल दिया, पासवर्ड डाल दिया, कैप्चा आपको यहाँ दिख रहा है, इसको यहाँ डाल देना है, साइन इन पर क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं साइन इन हो जाता हूँ। इन हो जाते हो तो उसके बाद आपको कुछ इस प्रकार इंटरफेस आएगा। आपको ऑनलाइन सर्विसेज पर क्लिक कर देना कुछ इस प्रकार से। आपको यहाँ पर दिखेगा क्लेम फॉर्म इकतीस उन्नीस दस सी एंड दस डी, ठीक है ना। इसी ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ से फॉर्म भरने के लिए आपको अपना अकाउंट नंबर डाल देना है इस जगह पर, यहाँ पर, और आपको वेरीफाई ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक कर देना है, ठीक है। आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए अकाउंट नंबर डालकर वेरीफाई पर क्लिक करते हैं। जब वेरीफाई पर क्लिक जैसे ही आप करोगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन आ जाता है येस और नो का, तो आपको येस यहाँ से कर देना है, ठीक है। तो आप यहाँ देख सकते हो पूरा PF का पैसा निकालने के लिए यहाँ पर हमारा फॉर्म खुल चुका है। फॉर्म भरने के लिए हमको पहले उन्नीस नंबर का फॉर्म भरना होता है, तो उसको भरेंगे। यहाँ पर हमको क्लिक करना है और उससे पहले मैं आपको यहाँ दिखाने की कोशिश करूँगा। यहाँ पर देखो, ये हमारा जो रीजन है, जो रीजन हम भरते हैं रिजाइन का, लिविंग का, वह शॉर्ट सर्विस का है, ठीक है ना, जिसको एग्जिट डेट हम बोलते हैं, ठीक है। आपको समझ में आ गया होगा। तो यहाँ शॉर्ट सर्विस का ऑप्शन था, तो चलिए प्रोसेड फॉर ऑनलाइन क्लेम पर क्लिक कर देते हैं। कर देता हूँ, ऊपर की तरफ इसको ले जाके आपको दिखाता हूँ भर के, और खुल गया है। I want to apply for for पे आपको हमको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा इस जगह पर, मैं आपको जैसे दिखा रहा हूँ इस जगह पर आपको करना है, ठीक है। चलिए यहाँ से क्लेम का पारा हम सेलेक्ट करेंगे। पारा है हम सेलेक्ट कर चुके हैं। मैंने आपको बोला था I want to apply for, मतलब किस चीज़ के लिए आप अप्लाई कर रहे हो, तो पारा यहाँ से सेलेक्ट करना होता है। तो पारा हमने फुल एंड फाइनल का चुना है, तो ओनली PF withdrawal फॉर्म उन्नीस, ठीक है ना। इसको पूरा आप देखना, जब आपका ऑप्शन आता है तो आपको सेलेक्ट करना है उन्नीस नंबर का फॉर्म, ठीक है ना, क्लियर। तो यहाँ से पूरा PF का पैसा निकालने के लिए ये है प्रोसेस है, ठीक है। अगर आपको एरर आता है चौंतीस परसेंट का टैक्स आपका कटेगा, तो आपको पचास हज़ार से अगर आपका ज़्यादा अमाउंट निकालते हो तो आपका टैक्स भी कट सकता है, ठीक है ना। तो उसका जो परसेंटेज है मैं आपको बता चुका हूँ। यहाँ से अधिक जानकारी के लिए आप मेरा वीडियो देख लेना, मेरे चैनल पे ऑलरेडी वीडियो है टैक्स से बचने के लिए पंद्रह जी फॉर्म वगैरह भरते हैं उसको कैसे है ना, ठीक है। आपको यहाँ से पंद्रह जी फॉर्म लगाना है अगर आपको टैक्स से बचना है। अगर आपका अमाउंट ज़्यादा है PF withdrawal का तो आपको पंद्रह जी फॉर्म लगाना है, ठीक है। अगर आपका कम है, पचास हज़ार से कम है, तो आप मतलब कि मत लगाइए, कोई ऐसी कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर कोई स्टार नहीं दे रखा है, जिस जिन पे एक रेड कलर का कुछ इस प्रकार का स्टार होता है वह भरना ज़रूरी होता है, ठीक है। तो ये टैक्स से संबंधित बातें हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि आपके PF withdrawal आप करते हो तो उस पर भी टैक्स लग जाता है। क्लियर आपको समझ में आ रहा होगा, जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ आपको मेरी बात पर पूरा ध्यान देना है। अब यहाँ से एम्प्लॉय एड्रेस आता है।
एम्प्लॉय एड्रेस के लिए आपको अपना एड्रेस डालना है, फुल एड्रेस डालना है। आधार कार्ड के बैक साइड में आप देखना आपका एड्रेस आपको नज़र आ जाएगा, पूरा आपको डालना है, ठीक है। जैसे आपका एड्रेस हो जाता है तो जस्ट नीचे मैं इसको स्क्रॉल कर देता हूँ। अब आप यहाँ से देख सकते हो, मैं कोशिश कर रहा हूँ आपको यहाँ से समझाने की। यहाँ पर आपको सेलेक्ट स्टेट करना है, उसके बाद में आपको जो भी आपकी सिटी है वह आपको कर लेना है और आपकी जो सिटी है डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है ना। आपको यहाँ से अपना जो पिन कोड है आपके आधार कार्ड पर ही देखना, बैक साइड में आपका पिन कोड नंबर भी आपको नज़र आएगा, वह आपको यहाँ डाल देना है, ठीक है। अब यहाँ से सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है कि आपको जो पैसा निकालना है उसके लिए कौन सा डॉक्यूमेंट आपको लगाना है। तो यहाँ पर डॉक्यूमेंट की जो रिक्वायर है यहाँ लिखा हुआ है, इधर दे रखा है upload scan copy of cheque and passbook, मतलब कि आप चेक को लगाओगे या पासबुक को लगाओगे। जिस बैंक आपने अकाउंट डाला था जिसमें आपको पैसा मंगाना है उसका चेक लगाओगे या पासबुक लगाओगे, तो यहाँ पर ये पूछ रहा है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा चूज़ फाइल का, ठीक है। मैं आपको दोबारा दिखा देता हूँ, आपको यहाँ दिखेगा चूज़ फाइल का, तो यहाँ से आप फाइल चूज़ कर सकते हो, मतलब कि आपने ऑलरेडी ले रखा है तो उसको आप फ़ोटो डायरेक्ट ले सकते हो, या तो कैमरा के भी आइकन आता है, और अगर इमेज आपने पहले से ले रखा है तो उसको डायरेक्ट आप लगा सकते हो। याद रखें आपको वह आपको जो यहाँ एक गाइडलाइन होती है इसके अंतर्गत आपको लगानी है। यहाँ पर लिखा हुआ है only JPG and JPEG file on file maximum sorry minimum सौ के बी एंड मैक्सिमम पाँच सौ के बी, ठीक है। इस साइज के अंदर आपका होना चाहिए, नहीं तो यहाँ सेलेक्ट आपका नहीं होगा, ठीक है ना। तो के बी में उसको कन्वर्ट आपको कर लेना है, ठीक है। इसका भी चैनल पे मेरा वीडियो मिल जाएगा, आप देख लेना, ठीक है, उससे सीख जाओगे। क्लियर, यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपका यहाँ फोटो सेलेक्ट नहीं होता है चेक का या पासबुक का, तो आपको एक रेड कलर का मैसेज आ जाएगा, रेड कलर का एरर आ जाएगा इसी जगह पर, ठीक है ना। आपको जैसे जैसे मैं समझा रहा हूँ आपको ध्यान देना है, ठीक है। यहाँ पर एक एरर आ जाता है अगर आपका फोटो सेलेक्ट नहीं होगा चेक का या पासबुक का। अब इसको स्क्रॉल कर देता हूँ, आगे की तरफ और बढ़ते हैं। यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर जब आपका फ़ोटो वगैरह सेलेक्ट हो जाएगा तो आपको कुछ इस प्रकार से चौकोर सा दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते के साथ आपको एक मैसेज आता है इधर ओटीपी भेजने का, ठीक है ना। उस पर गेट आधार ओटीपी पर आपको क्लिक करके ओटीपी मंगा लेना है अपने मोबाइल पर, ठीक है। तो चलिए मैं आगे का ये पूरा प्रोसेस है ऊपर का भर के आपको दिखा देता हूँ। ओटीपी भेजने का ऑप्शन है यहाँ पर आ चुका है, मैं आपको दिखा रहा हूँ और आप इधर देख सकते हैं गेट आधार ओटीपी, ठीक है ना। इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो ऑप्शन आएगा कुछ इस प्रकार से। ओटीपी हम भेज चुके हैं, ओटीपी आ चुका है। यहाँ पर आधार ओटीपी हम डाल देंगे और यहाँ से validate OTP and submit claim form पर हम यहाँ से क्लिक कर देंगे, ठीक है ना। अगर आपका ओटीपी नहीं आता है तो आपको रिसेंड ओटीपी पर क्लिक करके दोबारा मंगा लेना है फुली यहाँ से। और यहाँ पर आपको दिखा भी देता हूँ मैं, मैसेज आप पढ़ लेना, इसको पूरे को पढ़ना आप। यहाँ लिखा गया है कि आप OTP has been verified, e KYC update and PF final withdrawal claim form submit successfully, unified portal please click here to view PDF. तो ये बोल रहा है कि आपने जो फॉर्म भरा है अभी PF फाइनल विड्रॉल के लिए आपने फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है, ठीक है ना। आप यहाँ पढ़ लो दोबारा, यहाँ लिख भी रहा है, आप आराम से पढ़ लो।
जैसे जैसे आपको बताता हूँ आपको मेरी बात पे ध्यान देना है और आपको आराम से पढ़ लेना है। PF फाइनल मतलब कि पूरा PF का पैसा अब हमारा निकल जाएगा, PF PF का निकलेगा। अब पेंशन का पैसा कैसे निकालते हैं उसका आपको अगर वीडियो चाहिए तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन में देख लेना, मैं लिंक दूंगा, उस वीडियो को जरूर आप जाके देख लेना, ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा। तो आशा करता हूं दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको पूरा प्रोसेस बताया कि PF withdrawal के लिए पूरा PF का पैसा कैसे निकालते हैं, वे फॉर्म कैसे भरते हैं। 19 का पहले 19 भरते हैं, उसके बाद पेंशन का अगर पैसा निकालना है तो 10C form भरते हैं। 10C का वीडियो मैं का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वीडियो जाके देख लेना, ठीक है ना। जैसे जैसे मैं समझाता हूँ आपको वैसे ही करना है। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये जो पैसा है आपका 6 से 7 दिन के अंदर आ जाएगा पूरा, और आपको अपने अकाउंट को चेक करते रहना है, ठीक है। क्लेम स्टेटस चेक जरूर करते रहना है आपको, ठीक है। आप अपना अकाउंट को चेक कर लेना, 6-7 दिन के बाद ये पैसा आपके अकाउंट में आ जाएगा सीधा। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको समझ में भी आएगा और पसंद भी आएगा। तो दोस्तों कैसा लगा मेरे वीडियो, अगर मेरे वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, आगे शेयर करें और PF से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरा चैनल Subscribe करना ना भूलें। धन्यवाद।